नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है स्टार स्कूल न्यूज में। दोस्तों, अधीनस्थ सेवा चयन आयोग यानी कि UPSSSC के अंदर जो यूडीए और LDA अपर डिवीजन असिस्टेंट और लोअर डिवीजन असिस्टेंट, इन दोनों भर्तियों का जो विज्ञापन है जो इसी महीने में जारी होने वाला है, तो उस विज्ञापन में आपको मुख्य परीक्षा के अंदर बैठने के लिए कितना परसेंटाइल चाहिए, इस सवाल को लेकर काफी ज्यादा बच्चों के कमेंट आए हैं और ये सवाल बहुत सारे छात्रों ने पूछा है कि सर आखिरकार इसकी मुख्य परीक्षा के अंदर बैठने के लिए हमें कितना परसेंटाइल चाहिए होगा। ठीक है, और दोस्तों आपको बताने वाला हूं क्या आप इस भर्ती की मुख्य परीक्षा दे पाएंगे। दोस्तों सीधा मुद्दे पे आता हूं। देखिए, जाहिर सी बात है कि पैट 2021 के आधार पर यह भर्ती आ रही है, ठीक है, और इस परीक्षा में बैठने के लिए आपको पैट में कितना परसेंटाइल चाहिए होगा, सबसे बड़ा मुद्दा यह है। देखिए भैया, अगर मैं आपको परसेंटाइल की बात करूं और मैं जनरल कैटेगरी की बात करता हूं, अगर मैं सामान्य कैटेगरी की बात करूं तो आपका 99 से कम परसेंटाइल वाला छात्र इसकी मुख्य परीक्षा में बैठने की कोई भी उम्मीद ना लगाए। ठीक है, जो जानकारी दे रहा हूं एकदम ऑथेंटिक है और किसी भी छात्र को, किसी भी व्यक्ति को मैं अपने चैनल पर धोखे में नहीं रखता। ठीक है, जो बात रियल है, सच्चाई है, वास्तविकता है, बिल्कुल वही बातें आपको अपने चैनल पर देता हूं और जो जानकारी मिलती है वही आपको दी जाती है। ठीक है दोस्तों, 99 से कम परसेंटाइल वाला छात्र जनरल कैटेगरी का इस भर्ती की मुख्य परीक्षा के अंदर बैठने के लिए कोई उम्मीद ना लगाए। ठीक है, आप जानते हैं कि आपको बता रखा है 65 से लेकर 80 तक इसके बीच में इसमें कुल पद आने वाले हैं, तो कंपटीशन बहुत जबरदस्त होने वाला है दोस्तों। ठीक है, और बड़ा हैवी दोस्तों इसमें कंपटीशन है, क्योंकि जितनी वैकेंसी कम होंगी उतना ही ज़्यादा परसेंटाइल चाहिए आपको उस भर्ती की मुख्य परीक्षा में बैठने के लिए। ठीक है, तो भैया इसमें जो प्रतियोगिता है बहुत तगड़ी होने वाली है। 99 से कम पर कोई भी चांस नहीं है कि सामान्य कैटेगरी का छात्र इस भर्ती के अंदर बैठ जाए, और हो सकता है 99.5 तक भी जा सकती है। ठीक है ना, इस बात में कोई शक नहीं है। ठीक है ना, इतना परसेंटाइल आपका होगा 90 से 99, सॉरी 99 से 99.5 तक, तभी आप इसका मुख्य परीक्षा दे पाओगे। दोस्तों एक और बात आपको बता दूं मैं, सबसे बड़ी बात, कुछ छात्र ये भी कहते हैं कि सर हमारा ईडब्ल्यूएस है और सर हमारा ओबीसी है, सर हमारा एससी है और एसटी है, तो हमें कितना परसेंटाइल चाहिए होगा और हमारा परसेंटाइल जो है कितना कम हो सकता है। देखिए ऐसा है, जब पैट का जो स्कोर जारी हुआ था उस स्कोर कार्ड के आधार पर आपको बताऊं तो उसमें पॉइंट के 4 या 5 डिजिट तक आपके नंबर थे। जैसे किसी का स्कोर आपका 90 है तो 90.46782 इस तरह से, मतलब पॉइंट के बाद कई अंकों तक आपका स्कोर है। तो अगर मैं ओबीसी, एससी, एसटी, ईडब्ल्यूएस अगर इनकी बात करता हूं तो आपका जो परसेंटाइल है ज़्यादा नहीं गिरेगा, पॉइंट में ही गिरेगा, ये भी हो सकता है, ठीक है ना। हो सकता है किसी का 0.24 गिर जाए या 0.54 गिर जाए, किसी का एक नंबर गिर जाए। दोस्तों एक नंबर कट ऑफ गिरना बहुत बड़ी बात हो जाएगी, ठीक है ना। तो ज़्यादा उम्मीद ना लगाएं कि भाई हम एससी में हैं तो हमारा जो है 90 पर हो जाएगा या 96 पर हो जाएगा या 95 पर हो जाएगा, ज़्यादा बड़ी उम्मीद ना लगाएं, ठीक है ना। परसेंटाइल में जो दे रख-, दे रखा है ये पॉइंट के 5 अंक तक 6 अंक तक नंबर है, तो यहाँ जो है कट ऑफ ऐसे ही गिरेगी पॉइंट में ही, ठीक है। एक नंबर गिर जाए, 1.5 नंबर गिर जाए, ये बहुत बड़ी बात हो जाएगी, ठीक है ना। और हो सकता है आपका एससी में 2 नंबर भी गिर सकती है, लेकिन इतना नहीं है कि आपका 5 नंबर या 6 नंबर कम हो जाएगी जनरल में और एससी में या ओबीसी में, ऐसा कोई मतलब नहीं बनता, ठीक है दोस्तों। तो ये हो गया एक विश्लेषण इस भर्ती का मेरी तरफ से। और किसी भर्ती को लेकर या परिणाम को लेकर या किसी और नोटिस को लेकर जो भी जानकारी मुझे मिलेगी वो आपको सबसे पहले एकदम ऑथेंटिक जानकारी मेरे चैनल पर दे दी जाएगी। दोस्तों यही न्यूज़ थी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक कर सकते हैं और अपने काम की ऐसी और वीडियोस पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और दोस्तों अगर आप कोई भी बात, कोई भी किसी भर्ती को लेकर कोई भी जानकारी, अ, मांगना चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए, आपके सभी सवालों का जवाब दिया जाएगा। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत। हमेशा खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए।